Hello students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. Students, इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी एक और integral. ठीक है, आपको इंटीग्रेट करना है sine two x upon a cos square x plus b sine square x. ठीक है, इसको आपने करना है इंटीग्रेट। इसका integration करने के लिए सिंपल सा नीचे वाली टर्म को टी मान लीजिए। ठीक है, let a cos square x plus b sine square x is equal to हमने मान लिया टी। ठीक है, इसे करिए डिफ्रेंशिएट। ठीक है, डिफ्रेंशिएशन करेंगे, यहाँ कंप्लीट आ नहीं पाएगा, यहाँ लिख देती हूँ। ठीक है, देखो डिफ्रेंशिएट करो, ए कांस्टेंट है, ए लिखा रहेगा, कॉस स्क्वायर एक्स तो पहले स्क्वायर है यानी कि पावर का होगा, तो एक्स की power n d by d x क्या होता है, एन जो पावर है आगे आ जाती है और एक्स की पावर एक कम हो जाती है, यानी कि एक्स की पावर एन का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। तो यहाँ क्या है, कॉस स्क्वायर एक्स, यानी कि एन का वैल्यू क्या है, टू। ठीक है, यानी कि पावर का क्या होगा integration, टू कॉस एक्स। ठीक है, पावर एक आगे आ जाती है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है, तो एक्स की पावर एन का होता है, एक्स की पावर एन का मतलब एक्स कोई फंक्शन है, एक्स का फंक्शन है, यहाँ एक्स का फंक्शन क्या है, कॉस एक्स। ठीक है, इसका मतलब कॉस स्क्वायर एक्स का क्या हो जाएगा, टू कॉस एक्स। ठीक है, एक्स की जगह यहाँ कॉस स्क्वायर एक्स है तो भी इसी तरह से होगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, हाँ टू कॉस स्क्वायर एक्स का हो गया टू कॉस एक्स। ठीक है, पावर का हो गया। अब हम करेंगे कॉस एक्स का, तो कॉस एक्स का क्या होता है, differentiation sine x minus sine x. ठीक है, so minus sine x d by d x cos x is equal to होता है माइनस साइन एक्स। ठीक है, d by d x cos x is equal to क्या होता है, minus sine x. So cos x का हो गया माइनस साइन एक्स। कंप्लीट हुआ इसका integration. पहले पावर का कर लिया टू कॉस एक्स और कॉस एक्स का कर लिया माइनस साइन एक्स। ठीक है, प्लस बी कांस्टेंट है, बी लिखा हुआ है, साइन स्क्वायर एक्स, तो पहले वही पावर का करेंगे इस फॉर्मूले से, टू आगे आ जाएगा साइन एक्स, दो माइनस एक, एक पावर यानी कि साइन की पावर वन। ठीक है, सो साइन एक्स। अब किसका करना है, साइन एक्स का, तो साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स। साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स। ठीक है, याद रख लीजिए, d by d x sine x is equal to होता है कॉस एक्स। ठीक है, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स होता है, सो कॉस एक्स लिख लिया। अब हमने यहाँ पर सब चीज़ का कर लिया, पावर का कर लिया, कॉस का भी कर लिया, यहाँ भी पावर का भी कर लिया, साइन का भी कर लिया, एक्स का तो करा ही नहीं, तो एक्स का क्या हो जाएगा, डी एक्स।
ठीक है, इज इक्वल टू टी का क्या हो जाएगा, डी टी। यदि आपने स्टूडेंट्स ये समझना है कि हमने यहाँ सिर्फ डिफ्रेंशिएट लिखा है, differentiate with respect to x या फिर differentiate with respect to t, ये हमने नहीं लिखा। क्यों नहीं लिखा? बिल्कुल इसका कारण है, ठीक है। क्या कारण है कि यहाँ तो x का फलन है, x का फंक्शन है और इस साइड t का फंक्शन है। X के रिस्पेक्ट में हम तब करते डिफ्रेंशिएशन जब दोनों तरफ x का फंक्शन होता है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ सिंपल लिख रहा है डिफ्रेंशिएट, ठीक है। तो हमने यहाँ डिफ्रेंशिएशन करा है। यदि आपको अच्छे से समझनी है चीज़ें कि मैं यहाँ पर क्यों इस तरह से नहीं लिख रही हूँ, इसको मैंने थोड़ा सा लेंथी भी समझाया था और भी चीज़ें बताई थी, तो वो आप tan x का integration देख लीजिए, उसमें आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। ये एक कंसेप्ट बिल्कुल है कि यहाँ x का फंक्शन और यहाँ t का फंक्शन है, इसलिए नहीं लिखा मैंने। और एक चीज़ और है वहाँ जो मैंने आपको tan x के integration समझाई थी, ठीक है, तो आप वहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखो इस तरह से हमने हाँ इसको सॉल्व करते हैं, सिंपल सिंप्लीफाई कीजिए, माइनस साइन को आगे ले लीजिए, माइनस टू ए और sine x cos x plus two b sine x cos x, ठीक है। सिंप्लीफाई किया है simple, d x is equal to d t. Two sine x cos x, two sine x cos x common आ रहा है, ले लीजिए। Two sine x cos x हमने ले लिया कॉमन, क्या बचा हमारा यहाँ, टू कॉमन गया, साइन एक्स गया, कॉस एक्स गया, यानी कि माइनस ए, टू गया, साइन एक्स गया, कॉस एक्स गया कॉमन, यानी कि क्या बचा प्लस बी और d x is equal to d t, ठीक है। Two sine x cos x, trigonometry का फॉर्मूला होता है sine two x is equal to two sine x cos x. So two sine x cos x की जगह आपने क्या लिख दिया, साइन टू एक्स, अंदर क्या चल रहा है बी माइनस ए और d x is equal to d t. So sine two x d x is equal to क्या आ गया, बी माइनस ए का डिवाइड कर दीजिए, d t upon b minus a. अब sine two x d x का वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए, ठीक है। Sine two x d x के वैल्यू रखेंगे तो integration की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, ये स्टूडेंट्स हमारा चल रहा है इक्वल टू, ठीक है, sine two x d x d t upon b minus a, ठीक है, वैल्यू रख दिया। A cos square x plus b sine square x, इसको आपने माना था टी, तो वन अपॉन टी, ठीक है, और one upon t d t क्या होता है, बी माइनस ए तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, लिख लीजिए one upon b minus a one upon t d t. One upon t d t क्या होता है स्टूडेंट्स, log टी। अब तो आपको याद हो जाना चाहिए, हमने कितने सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। वन अपॉन टी का क्या आ जाएगा, log टी, ठीक है।
log t आ गया plus constant of integration c, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारा टी आ रहा है, बट हमें आंसर देना है x की फॉर्म में। क्यों? हमें क्वेश्चन दिया था x की फॉर्म में, x था हमारा वेरिएबल, ठीक है। तो x की फॉर्म में आंसर देंगे तो t का सिंपल वैल्यू रख दीजिए। आपने क्या माना था t को, ये चीज़, तो यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए one upon b minus a log t की वैल्यू क्या है, a cos square x plus b sine square x plus constant of integration c. तो ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। कई स्टूडेंट्स गलती करते हैं इसी फॉर्म में, टी की फॉर्म में ही आंसर दे देते हैं, बोलते हैं यही आंसर है। नहीं स्टूडेंट्स, टी का वैल्यू रखिए, ठीक है। हो सकता है एग्जाम में आपके नंबर कट जाए, एग्जामिनर हो सकता है नंबर काट ले, टी की वैल्यू रख दीजिए सिंपल जो आपने मानी हुई है, ठीक है। ये जो हमने वैल्यू मानी थी ना, रख दी हमने, plus constant of integration c. तो ये हो गया हमारा integration का आंसर। तो याद रखिए इजी integration है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए आपको इंटीग्रेट करना है, आपको integration करना है, integration of sec x, integration of sec x cosec x d x, ठीक है। अपॉन, अपॉन में दिया है आपको log tan x, ठीक है। Integration करना है आपको sec x upon cosec x upon log tan x, ठीक है। कैसे करेंगे इसका integration? Simple students, log tan x नीचे वाली टर्म है ना, इसको आप मान लीजिए t, let log tan x, इसको हमने मान लिया t, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन कीजिए, डिफ्रेंशिएट करेंगे, log x का क्या होता था वन अपॉन एक्स, ये सब चीज़ें हम जानते हैं, फॉर्मूलाज मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। D by d x log x is equal to होता है वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो यहाँ क्या है log tan x, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टेन एक्स। अब log का तो हमने कर दिया, अब tan x का भी तो करना है। tan x का क्या होता है डिफ्रेंशिएशन, sec x या फिर sec square x. हम्म तो स्टूडेंट्स tan x का होता है sec square x, ठीक है। कई बार इतने सारे फॉर्मूले याद करते करते भूल जाते हैं, याद रखिए d by d x tan x is equal to होता है sec square x. Tan x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है sec square x, ठीक है। तो हमने यहाँ tan x का कर दिया sec square x, अब log का कर दिया tan का कर दिया, x का तो करो, तो x का क्या कर दिया हमने d x is equal to t का क्या हो जाएगा डी टी, ठीक है। अब यहाँ फिर फॉर्मूला यूज आ रहा है ट्रिग्नोमेट्री का, याद रखिए क्या याद रखना है, cot x is equal to होता है वन अपॉन टेन एक्स, ठीक है।
और cot x is equal to cos x upon sine x भी होता है, ठीक है। Cot x is equal to one upon tan x भी होता है और ये is equal to cos x upon sine x भी होता है। सिंपल सा है, tan एक्स की वैल्यू आप जानते हैं sine x upon cos x. देखो tan एक्स की वैल्यू क्या होती है, sine x upon cos x. ये क्या है, वन अपॉन टेन एक्स, यानी कि उल्टा हो जाएगा cos x upon sine x, ठीक है। तो कॉट एक्स का क्या लिखते हो, cos x upon sine x, यानी कि वन अपॉन टेन एक्स को आप ये लिख सकते हो। तो यहाँ हमारा है ना ये वन अपॉन टेन एक्स, तो इसकी जगह ये लिख दीजिए कॉस वाला form, cos x upon sine x, ठीक है। मल्टीप्लाई में क्या है, sec square x. Sec square x का याद रख लीजिए, sec x is equal to होता है one upon cos x. Trigonometry के फॉर्मूले याद रखिए स्टूडेंट्स, integration में बहुत यूज आता है। Sec x is equal to होता है वन अपॉन कॉस एक्स, तो सेक स्क्वायर एक्स है तो क्या हो जाएगा one upon cos square x, और d x is equal to d t, ये चीज़ एज इट इज। अब देखो ये कॉस एक्स है, ये कॉस स्क्वायर एक्स है, तो एक पावर कैंसिल हो गई, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, ऊपर क्या बचेगा, कॉस एक्स ये वाला तो कैंसिल हो गया, नीचे बचेगा वन अपॉन साइन एक्स और यहाँ कॉस एक्स, और d x is equal to d t. अब देखो ये वन अपॉन कॉस एक्स है, इसको आप क्या लिख सकते हैं, sec एक्स, और वन अपॉन साइन एक्स को आप लिख सकते हैं cosec एक्स, ठीक है, याद रख लीजिए। यहाँ इक्वल का साइन मत लगाइए, यहाँ चल रहा है, कंफ्यूज हो जाएंगे। This implies का लगा लीजिए, this implies क्या जाएगा, वन अपॉन साइन एक्स को आप क्या लिख देंगे, cosec एक्स, और वन अपॉन कॉस एक्स को आप लिख देंगे sec एक्स, और d x is equal to d t हमारा चल ही रहा है, ठीक है। तो देखिए integration आपका क्या था, sec x cosec x d x upon log tan x, तो sec x cosec x d x, sec x cosec x d x, इसकी जगह आप लिख देंगे डी टी, और log tan एक्स को आपने माना था टी, तो यहाँ कर दीजिए वैल्यू पुट, क्या आ जाएगा d t upon log tan x की टी, इसकी वैल्यू डी टी, ठीक है। बस आपको कुछ भी नहीं है, फॉर्मूला याद रखना है। वन अपॉन साइन एक्स का होता है cosec x, one upon cos x का होता है sec एक्स, ठीक है। डी टी अपॉन टी, इसका क्या होता है integration, log t plus constant of integration c. ये हमारा आंसर बिल्कुल नहीं है, हमें टी को चेंज करना पड़ेगा एक्स की फॉर्म में, यानी कि आप वैल्यू रख देंगे टी की, क्या थी, log tan x plus constant of integration c. ये हो गया स्टूडेंट्स हमारा आंसर, ठीक है। समझ आया आपको? अगर कोई भी आपको क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, ठीक है। सो integration हमारा यह बहुत इजी क्वेश्चन था, बस आपको यहाँ थोड़ा सा ट्रिक पता होना चाहिए कि इसको हम टी मान लें फिर डिफ्रेंशिएट करें तो सिंपल ऊपर वाला फॉर्म हो सकता है हमारा डी टी में, या फिर कुछ कांस्टेंट आए इसके साथ तो हम उस कांस्टेंट को तो बाहर ले लेंगे और इजीली सॉल्व हो जाएगा integration, ठीक है। So thank you, thank you so much students, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।